Hi friends, I am back. अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. I hope कि आप सब खैरियत से होंगे। इस वीडियो में मैं आपके साथ Saudi style abaya की कटिंग शेयर कर रही हूँ। उसके लिए मैं डेढ़ मीटर फैब्रिक लेने के बाद इसे मैंने फोर फोल्ड करके लेंथ में मैंने इसे फोर्टी फोर इंच मैंने रखा है और फिर एक्स्ट्रा फैब्रिक को हम कटिंग करेंगे। इसके बाद हमने फोल्ड करना है, कपड़े को इस तरह से फोल्ड करना है कि नीचे वाला जो फैब्रिक हमारा फोल्डेड है और ऊपर वाले फैब्रिक को हमने नीचे वाले फैब्रिक से ढाई इंच कम फोल्ड करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कपड़े की दो लेयर ओपन है और यहाँ पर हमारा नीचे वाला फैब्रिक ढाई इंच एक्स्ट्रा है। तो जो नीचे वाला फैब्रिक वो हमारा बैक पार्ट होगा और इसके बाद हम यहाँ पर मार्किंग करेंगे। तो मार्किंग हमने इस तरह से करनी है। Abaya हम लूज़ पहनते हैं तो ऊपर वाले फैब्रिक के अकॉर्डिंग ही हम यहाँ पर मार्किंग करेंगे। शोल्डर में इस मेजरमेंट में सिक्स इंच ले रही हूँ, ये बस अंदाजे के लिए हम ले रहे हैं। इसके बाद फ्रेंड्स हमने अपना आर्मोल लेना है। जितने भी हम अपनी कमीज़ पर आर्मोल लेते हैं उसे हम दो इंच यहाँ पर एक्स्ट्रा लेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स हमने अपने चेस्ट की मार्किंग करनी है। जितनी भी हमारी कमीज़ की चेस्ट की मार्किंग हम करते हैं अपनी फिटिंग की उतनी ही करना है, क्योंकि हमने एक्स्ट्रा ढाई इंच यहाँ पर ऑलरेडी ले चुके हैं, इसलिए हमें और यहाँ पर लूजिंग ऐड नहीं करनी है। इस तरह से तिरछी लाइन मिला लें और यहाँ पर हमने कर्व शेप ड्रॉ करना है। इस तरह से हम यहाँ पर एक कर्व शेप ड्रॉ कर लेंगे। बस इतनी ही इसकी कटिंग है फ्रेंड्स। और जो नीचे से हमारा फैब्रिक बचा हुआ है हम वो फैब्रिक अपने स्लीव्स के लिए यूज़ करेंगे। अच्छा तो फ्रेंड्स यहाँ तक आपने अगर वीडियो को देख चुके हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर दे, वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आज की abaya की कटिंग और stitching की वीडियो और ये abaya आपको कैसा लगा। फ्रेंड्स अभी हमने यहाँ पर अपने स्लीव्स को यहाँ पर मार्किंग करनी है, तो इस तरह से मैं अपने जो लेफ़्ट ओवर फैब्रिक है यहाँ पर रखकर अपनी स्लीव्स की लेंथ मेजर करूँगी। तो शोल्डर की मार्किंग से हमने अपनी स्लीव्स की लेंथ मार्क करना है। तो यहाँ पर मुझे ट्वेंटी टू इंच चाहिए, लेकिन यहाँ पर कपड़ा कम है तो हम इसे थोड़ा सा चेंज करेंगे। इस तरह से हम कपड़े को चेंज करके यहाँ पर रख लेंगे और यहाँ से हम अपनी फिर से स्लीव्स की लेंथ को मेजर कर लेंगे। अगर आपके साथ भी इस तरह से होता है तो आप कपड़े को सेट करें। इसके बाद हम यहाँ पर अपनी मेजर करेंगे और ये है ट्वेंटी टू इंच, तो हमें दो इंच कम ही रखना है क्योंकि मुझे आगे की साइड से एक लेस भी लगानी है। तो इसके बाद बस हमने यहाँ से इसकी सीधी सी लाइन ड्रॉ करके यहाँ से हमने इसकी कटिंग करनी। के बाद हम इसकी stitching करेंगे। stitching हम पहले अपने फ्रंट पार्ट की जो ओपन साइड है हम इसे इस तरह से फोल्ड करके यहाँ पर सीधी सिलाई लगा देंगे। दोनों पार्ट पर हम अपनी सीधी सिलाई यहाँ पर लगा देंगे। तो इस abaya को आप यहाँ पर आगे की साइड पर बटन्स भी लगा सकते हैं या फिर यहाँ पर आप एक बेल्ट भी स्टिच कर सकते हैं। इसी तरह से इसे पहनते हैं तो।
बटन के बगैर भी यहाँ पर आप इसे यूज़ कर सकते हैं और बटन के साथ भी यहाँ पर यूज़ करते हैं। दोनों साइड की मैंने यहाँ पर फिनिशिंग करने के बाद ये हमारा बैक पार्ट है। बैक पार्ट के सेंटर में मैं यहाँ पर मार्क करके दोनों साइड पर मैं यहाँ पर अपनी नेक की जो चौड़ाई है ढाई इंच मैं यहाँ पर लगा दूँगी। तो फ्रेंड्स डेढ़ मीटर फैब्रिक में हम अपने थर्टी फोर साइज़ चेस्ट के अकॉर्डिंग हम इस अबाए की यहाँ पर कटिंग और stitching कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हमारा फ्रंट पार्ट है, तो यहाँ पर हम इसे रखकर इस तरह से यहाँ पर सिलाई लगा देंगे और दूसरे वाले पार्ट को भी हम यहाँ पर रखेंगे और इस साइड भी हम यहाँ पर इसकी सिलाई लगा देंगे। तो सिलाई करने के बाद हम इसकी बैक नेक की फिर stitching करेंगे। अभी हम बैक नेक के लिए एक पट्टी कटिंग करेंगे, तो इसके लिए हम अपनी जो नेक है यहाँ पर मैं निशान लगा के बता रही हूँ, तो हम यहाँ पर इसे मेजर करेंगे। दो इंच एक्स्ट्रा हम यहाँ पर लेंगे जितनी हमारी नेक की विड्थ है उससे। तो ये हमारा साइड से बचा हुआ फैब्रिक है, तो यहाँ पर मैं इसे एक्स्ट्रा लेने के बाद इसकी कटिंग कर लूँगी और दो इंच चौड़ी ही मैं यहाँ पर इसकी कटिंग कर लूँगी। तो लंबाई में हमें अपनी नेक की चौड़ाई से दो इंच एक्स्ट्रा लेना है और जो पट्टी की चौड़ाई है यहाँ पर हम दो इंच लेंगे। इसके बाद हम इस पट्टी के दोनों कोनों को स्टिच कर लेंगे। इस तरह से यहाँ पर हाफ हाफ इंच फोल्ड करके स्टिच कर देना है। इसके बाद हम अपने अबाए को लेंगे और फिर इसके बाद जो हमारा नेक है उससे हम एक इंच यहाँ पर हटाकर इस पट्टी को रखेंगे। पट्टी की हमारी रॉन्ग साइड ऊपर होगी और यहाँ पर जो हमारी शोल्डर की stitching लाइन है उसके साथ ही हमें यहाँ पर सिलाई लगानी है और इस सिलाई को हम दूसरे साइड तक सिल देंगे। तो फ्रेंड्स अभी तक आपने अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो को लाइक करें और कम से कम कमेंट में मेरे सलाम का जवाब तो भी लिख दिया करें। इसके बाद हमने अपने पट्टी को इस तरह से एक इंच अंदर की तरफ फोल्ड करके ऊपर की तरफ हमें एक इंच चौड़ी पट्टी रखनी है। सीधी सिलाई हम इसके ऊपर लगाएंगे, नीडल को अंदर रखकर अबाए को टर्न करके हम इसके ऊपर फिर टॉप स्टिच लगा देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स बैक नेक हमारा स्टिच हो चुका है, फ्रंट पार्ट भी हमारा यहाँ पर स्टिच हो चुका है। तो एक साइड की मैं यहाँ पर स्लीव्स की जो है stitching यहाँ पर कर चुकी हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसकी लुक इस तरह से आएगी। आगे की साइड से मैं यहाँ पर जॉइंट लगा चुकी हूँ स्लीव्स पर और यहाँ पर लेस भी मैं stitching करने के बाद इसकी फिटिंग भी मैं यहाँ पर नीचे तक कर चुकी हूँ। तो इसी तरह से हमें दूसरी साइड भी यहाँ पर स्टिच करना है। तो आगे जो हमारा कपड़ा कम है हम यहाँ पर इसे जॉइंट लगाएंगे। बहुत ही फिनिशिंग के साथ हमें यहाँ पर जॉइंट लगाना है। अगर आप चाहती हैं कि इस जॉइंट पर अगर लेस भी लगाना है तो आप इस पर लेस भी लगा सकती हैं। तो मैं यहाँ पर जॉइंट स्टिच करूँगी और आगे की साइड पर मैं यहाँ पर लेस भी स्टिच करके फिर इसकी फिटिंग भी यहाँ पर मैं कर दूँगी। हमारा बॉटम राउंड है तो बॉटम राउंड हमें यहाँ पर इस तरह से एक इंच के बराबर हमें फोल्ड करना है और पूरी गोलाई में हम इसी तरह से फोल्ड करेंगे और इसकी stitching कर देंगे। तो abaya की पूरी कटिंग और stitching हमारी हो चुकी है और ये हमारे abaya की फाइनल लुक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये थर्टी फोर चेस्ट अकॉर्डिंग मैंने यहाँ पर abaya की कटिंग की है। इसकी लेंथ मैंने फिफ्टी फोर इंच और चेस्ट हमारा है थर्टी फोर इंच। इस तरह से आप सिंपल और इजी मेथड के साथ फ्रंट ओपन abaya की कटिंग कर सकते हैं। इसके साथ आप बटन भी यूज़ कर सकते हैं और इसके साथ आप बेल्ट भी यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। तो ये हमारी फाइनल लुक है। तो I hope कि आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और ये हमारी बैक लुक।